नमस्कार, मैं लोकेश कुमार। अभी मैं अपनी मातृभूमि मुंगेर के Ganga Ghat पे, Babua Ghat पे हूँ और मैं यहाँ पे गंगा स्नान के लिए आया था और ये छठ का महापर्व है तो उसके उपलक्ष्य में गंगा स्नान करने के लिए आया। और आज का दिन ये फ्राइडे है, शुक्रवार का दिन है और आज कद्दू भात है। आपको मैं पहले Babua Ghat का चारों तरफ का नज़ारा दिखाता हूँ कि किस तरीके का भी मतलब छठ घाट को तैयार किया जा रहा है पूजा के लिए। और यहाँ पे रख रखाव जो छठ घाट बन रहा है उसके देख रेख के लिए कुछ मैनेजर साहब हैं मेरे सामने। और सर आपका नाम क्या हुआ?
भोला सिंह।
भोला सिंह।
जी जी सर।
और सर आप मुंगेर के कहाँ से हैं?
हरिन मार झौआ भैया सर। मार झौआ भैया।
हरिन मार झौआ बिहार से हैं। ये आप ये देख रेख के लिए यहाँ पे हैं जो साफ सफाई का कार्यक्रम हो रहा है छठ पर्व के उपलक्ष्य में।
जी। जी।
तो मतलब कि कैसा लग रहा है, मतलब सेटिस्फैक्ट्री है, मतलब आप अस्वस्थ हैं, संतुष्ट हैं कि जो भी किया जा रहा है सब कार्य अच्छे तरीके से हो रहा है आपका?
हाँ, अच्छा तरह से हो रहा है।
हाँ, और जहाँ तक मैं देख पा रहा हूँ इधर इधर मिट्टी पे घाट बनाया जा रहा है, वो भी बहुत ही लंबा चौड़ा, और सुरक्षा का पुख्ता इंतजाम है मेरे ख्याल से। और आप देख सकते हैं साफ सफाई भी मतलब नीट एंड क्लीन है।
हाँ हाँ हाँ।
और इधर जो सामने में देख रहे हैं ये चेंजिंग रूम है। स्नान के बाद माताएं बहनें लोग वहाँ पे चेंज के लिए बनाया गया है। इधर भी है। और ये आप प्रवेश द्वार है जहाँ से आप किला के द्वार से होते हुए गंगा स्नान के लिए आते हैं। और सामने आप देख सकते हैं उधर वो कौन सा जगह हुआ गंगा के उस पार जो जगह है?
वो जो है सीताचरण बोलता है गाँव का नाम।
अच्छा, ये सीताचरण है जो मैं दिखा रहा हूँ आपके गंगा के उस पार। इधर Babua Ghat और गंगा, गंगा के उस पार सीताचरण।
और सीताचरण, सीताचरण का इतिहास आपको पता है?
सीताचरण का इतिहास मैं नेक्स्ट वीडियो में बताऊंगा और अभी तो इसी में रहता हूँ। और लेकिन अच्छा, तो देखिए एक सुशांत जी यहाँ पे हैं और ये बताएंगे कि सीताचरण का इतिहास क्या है।
सीताचरण यहाँ पे ही सीता मैया पहली बार छठ की थी।
सामने जो है सीताचरण है और ये बताएंगे इनका इतिहास क्या है।
हाँ, तो सीताचरण में ही सीता मैया पहली बार छठ
हाँ हाँ,
सीता माई है, सीता चरण है, सीता माई भी।
की थी। तो उन्हीं के उनका जहाँ चरण पड़ा, जहाँ पे छठ माई की थी, इसीलिए उनका नाम पड़ गया सीताचरण।
अच्छा, हाँ हाँ हाँ, सीताचरण और छठ यहाँ से
सीता माँ की थी।
सीता माँ की थी यहाँ पे, और यहाँ इसलिए छठ का प्रचलन है पूरे बिहार में और यूपी में, और कहिए कि पूरे भारत में ही छठ पर्व मनाया जाता है। लेकिन जहाँ तक सब कुछ अच्छा लगा, हमारे गृह डिस्ट्रिक्ट मुंगेर कहिए, मुंगेर का विकास सही मायने में हुआ है, हो रहा है, लेकिन थोड़ा सा असंतुष्ट हूँ मैं कि कहीं पे भी टॉयलेट की कोई व्यवस्था नहीं है। आप अगर मैं चारों तरफ में दिखाऊं, आप देख सकते हैं कहीं पे भी टॉयलेट रूम नहीं है, मतलब।
और एक जो ये
और ये जो सामने देख रहे हैं ये चेंजिंग रूम है, लेकिन लोग इसको टॉयलेट के रूप में उपयोग कर रहे हैं। जहां भी जाएंगे मतलब दुर्गंध फैला हुआ है। तो मेरा निवेदन है सिस्टम में बैठे हुए लोगों से, चाहे वो पॉलिटिशियन हो या आप सिस्टम जिसे बोलते हैं कि कर्मचारी लोग जो होते हैं, विकास में जो भागीदारी निभाते हैं, उन लोगों से मेरा कहना है कि कृपया यहाँ पे टॉयलेट की उचित व्यवस्था की जाए। और जहाँ पे लोग दूर दूर से आने वाले जो लोग हैं, मुंगेर के जम्मू एरिया से सटे हुए हैं, उधर संग्रामपुर एरिया से हैं, उन लोगों से, या इन भाई साहब ने बताया कि ये हरिनमार 75 किलोमीटर फार है आपका पुणे, मतलब सॉरी मुंगेर हेडक्वार्टर से, तो उनके लिए ये व्यवस्था हो। और मैं चाहता हूँ कि सरकार तक मेरी आवाज़ पहुँचे। और एक बच्चा भी हमारे सामने, ये बच्चा भाग रहा है, बहुत देर से नहा रहा था यहाँ पे। ए बच्चा, तुम्हारा नाम क्या है? अमित कुमार। आपका घर मुंगेर में कहाँ पे है? लल्लू पोखर। इधर देख के बोलो ना, शर्मा के हो, लल्लू पोखर में है। और तुम गंगा स्नान रोज आते हो? अच्छा, कभी कदाल आते हो। पढ़ते हो कि नहीं पढ़ते हो ना? किस क्लास में पढ़ते हो?
अरे इधर घूमो नहीं।
हाँ, क्लास 2 में, ठीक है। तो ले ये अच्छा है, पढ़ो, आगे बढ़ो और मुंगेर का नाम रोशन करो। सब मिलके मुंगेर को प्रगति के राहों पे लाओ। और आने वाले समय में अगर मैं फिर कभी मुंगेर आया, घर आना हुआ तो स्नान के लिए आया, देखता हूँ कि सरकार के द्वारा और क्या प्रगति की गई है। धन्यवाद।